ममता की शादी सुनील से होती है, जहां उसकी सास कमला काफ़ी अलग किस्म की महिला होती है। अलग किस्म मतलब? <laughs> खुद ही देखिए।
अरे ममता बहू, शादी के बाद ससुराल में तुम्हारी पहली दिवाली है, तो याद रखना मेरे घर में दिवाली के दिन घड़े में पानी रखना होता है, वो भी बारह बजे से पहले।
जी माँ जी, मैं अभी देवर जी से कहती हूँ, वो किचन की तार से घड़ा उतार देंगे।
जो करना है वो करो, लेकिन हाँ बारह बजे से पहले घड़े में पानी भर देना, वरना।
नहीं नहीं माँ जी, बिल्कुल। सास वहाँ से चली जाती है, लेकिन थोड़ी ही देर में किचन से कुछ गिरने की आवाज़ आती है। वो किचन में जाती है जहाँ ज़मीन पर घड़ा टूटा पड़ा होता है।
हे भगवान, इतना बड़ा अपशकुन कर दिया, मिट्टी का घड़ा तोड़ दिया। अरे भगवान, अब क्या होगा इस घर का? माँ, लेकिन ये घड़ा मुझसे टूटा है और घड़ा ही तो है, ऊपर एक और घड़ा है, मैं निकाल देता हूँ।
नहीं नहीं, वो घड़ा तो भैया ने मुझे पकड़ा दिया था, लेकिन मेरे ही हाथ से छूट गया।
अरे वाह जी वाह, अरे निकाल तो दोगे तुम बेटा, लेकिन आज मिट्टी का टूटना कितना बड़ा अपशकुन होता है जानते हो तुम? तुम तो बच्चे हो, लेकिन ये तेरी भाभी ये तो बता सकती थी कि कितना बड़ा गुनाह है ये।
सास वहां से चली जाती है। ममता सास की बात सुनकर रोने लगती है।
अरे भाभी, गलती मेरी थी, आप क्यों रो रही हैं?
नहीं, मुझे तो पता था कि तुम छोटे हो, मैंने ही गलती कर दी तुमसे घड़ा उतरवा कर। ममता उदास हो जाती है।
भाभी आप परेशान ना हो, गलती मेरी थी, डांट आपको लग गई।
कोई बात नहीं भैया, चलिए मैं रंगोली बना लेती हूँ, आप तब तक बाजार से सामान ले आए, शाम को मैं पनीर की सब्जी बनाऊंगी। देवर बाइक लेकर बाजार चला जाता है और ममता आंगन में रंगोली सजा देती है। फिर किचन के काम के लिए अंदर चली जाती है कि तभी सास के जोर जोर से चिल्लाने की आवाज़ आती है।
अरे ये क्या लगा रखा है तुम लोगों ने? हे भगवान, आज तो अनर्थ ही हो रहा है। बहू की पहली दिवाली और एक के बाद एक अपशकुन।
ममता बाहर आती है जहां सारी रंगोली बिखरी होती है और पास खड़ा होता है प्यारा सा देवर, वो भी मुंह नीचे करके।
अरे ममता, ये कैसी रंगोली बनाई है, किसने इसे खराब कर दिया? अब तो उसकी खैर नहीं।
ममता को लगता है कहीं देवर को मार न पड़ जाए। माँ, मेरे ही पल्लू से बिखर गई थी, अब देखिए ना। वो सास को रंगोली से सनी साड़ी का पल्लू दिखा देती है।
अरे मुझे तो लगता है तू अपशकुनी है, तभी एक एक कर अपशकुन हो रहे हैं। पहले मिट्टी तोड़ी, अब रंगोली। माँ, वो तो रंगोली मुझसे।
तभी ममता बोल पड़ती है, आ, हाँ हाँ भैया, रंगोली आपकी ही पसंद की बनाई थी, चलिए मैं फिर बना देती हूँ।
हाँ हाँ, फिर तो तू बना ही देगी, खाना कौन तेरी चाची आएगी मायके से बनाने?
नहीं नहीं माँ जी, चाची को बुलाने की क्या ज़रूरत है, मैं खुद ही बना देती हूँ, आप चिंता ना करें।
और शाम की पूजा की तैयारी भी तुझे करनी है, याद है ना?
तभी ममता का पति आ जाता है।
ममता, याद है ना, शाम को हम दोनों को एक ही रंग के कपड़े पहनने हैं। पहली दिवाली है हमारी, अच्छी अच्छी फोटो डालेंगे सोशल साइट पर।
ममता परेशान हो जाती है।
अरे क्या हुआ भाभी?
अरे मेरी लाल वाली साड़ी तो ड्राई क्लीनर के पास है और शाम को वही पहननी थी।
अरे मेरी भाभी, मेरे होते हुए आपको परेशान होने की क्या ज़रूरत है, मैं यूं गया और यूं आया।
ममता देवर को कई दुआएं देती हैं। वहीं देवर को भाभी की वो सारी बात याद होती है जो माँ से डांट के लिए उसने अपने सर ले ली थी। शाम को,
अरे बहू कहाँ हो? सभी घरों में तैयारियां हो गई हैं, ला दिए दे, मैं ही पूरे घर को दिए से सजा देती हूँ।
ममता सास को दिए से भरी प्लेट दे देती है और खुद पति के साथ सेल्फी लेने लगती है। लेकिन थोड़ी ही देर में अचानक सास वहां आ जाती है और ममता पर जोर जोर से चिल्लाने लगती है।
अरे अगर आड़े तिरछे मुंह बनाने से फुर्सत मिल गई हो तो यहाँ आ। अरे कैसे दिए दिए थे तूने, एक ना जले। फिर अपशकुन, दिवाली की शाम का वक्त और घर के सारे दिए नहीं जले। अरे क्या करवाना चाह रही है, फिक्र नहीं है कि घर में दिए लगे, बस उल्टे सीधे मुंह बनाकर फोटो खिंचवाते फिरो।
सास के मुंह से ऐसी बात सुनकर ममता जोर जोर से रोने लगती है। मुझे माफ कर दीजिए माँ जी, मैंने तो ठीक से दियों में बत्ती और तेल डाला था, मुझे नहीं पता कि दिए क्यों नहीं जले।
क्या बात है ममता? अरे माँ क्या गलती है इसकी, दिए नहीं जले तो बत्ती तो उसने लगाई दी थी, तेल भी डाल देती थी। चुप, बिल्कुल चुप, बड़ा आया बीवी की तरफदारी करने वाला। अरे इतने छोटे से मैंने बड़ा किया और आज बीवी आ गई तो बीवी बीवी कर रहा है।
बेटा माँ की बात सुनकर चुप हो जाता है, लेकिन ममता का रोना नहीं रुकता। तभी वहां आ जाता है ममता का प्यारा सा देवर।
माँ देखो, मैंने दिवाली में तुम्हारे लिए गिफ्ट खरीदा है। अरे वाह अरे वाह, अब ये दिन आ गए कि छोटे बड़ों को गिफ्ट दे। हम्म, क्या है दिखाओ।
देवर सास को गिफ्ट देता है, जिसे सास जैसे ही खोलती है उसके होश उड़ जाते हैं।
पहचाना माँ ये क्या है?
डिब्बे से ढेर सारे टूटे हुए दिए निकलते हैं। ये क्या भैया, कोई माँ को टूटे हुए दिए? ममता बीच में ही चुप हो जाती है।
क्या हुआ ममता, दिए देखकर चौंक क्यों गई? क्योंकि जो दिए माँ ये बोलकर भाभी को डांट रही है कि जले ही नहीं, दरअसल वो दिए माँ से टूट गए थे। माँ ने इन्हें टेबल के नीचे छुपा दिया था, मैंने देख लिया। वो गलती से मेरा पैर फिसल गया था। हाँ माँ, वैसी ही गलती मेरी बाइक से हो गई थी जो भाभी की बनाई रंगोली पर चढ़ गई थी और मेरे ही हाथ से मटका भी गिरा था, लेकिन भाभी ने सारा इल्ज़ाम खुद के सर पर ले लिया। पर तब आपने कहा कि ये अपशकुन है। माँ, अब तो आपसे सारे के सारे दिए टूटे हैं, तो ये अपशकुन नहीं?
हाँ माँ, गलती तो आपसे भी हो ही जाती है ना।
और वैसे भी माँ, त्योहार वाले दिन घर का हर इंसान हंसता खेलता दिखे, खुश रहे, ये जरूरी है। अब घर की लक्ष्मी कही जाने वाली बहू ही रोए तो क्या ये अपशकुन नहीं है? हाँ हाँ बच्चों, मैं समझ गई। बहू मुझे माफ कर दे, मेरे कारण तेरी आंख में आंसू आए।
अरे नहीं नहीं माँ, मैं तो बस ऐसे ही।
भाभी माँ, जब तक मैं हूँ आपकी आंख में कभी आंसू नहीं आने दूंगा।